गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो, सलाम। उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मुझे मालूम है कि मैं लेट हो गया हूं और मैं लेट मेरे कारण से नहीं हुआ हूं, मैं लेट हुआ हूं जो मेरा ब्लड टेस्ट आज शेड्यूल्ड था। देखो आज ना ब्लड टेस्ट हुआ है, है ना, तो ब्लड टेस्ट शेड्यूल था, तो वो जो टेक्नीशियन था वो थोड़ा सा 15-20 मिनट लेट हो गया। मैं उसको बोला भी कि यार मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे, तो वो उसने चारों तरफ घुमा कर देखा नज़र की बच्चे तो मेरे स्कूल गए हुए हैं, कोई बच्चा दिख नहीं रहा। तो वो सोचा कहीं कि सर पागल तो नहीं है ये जो ब्लड टेस्ट के बहाने पागलपन पता कर रहे हो। मैं बोला भाई ऐसा है, वर तुम्हें नहीं दिखाई पड़ेंगे, पर कई सौ बच्चे हैं, हजारों बच्चे हैं जो वेट करते हैं, इंतजार करते हैं। तो फिर तो वो समझ गया पक्का पक्का कि इनके दिमाग में कोई केमिकल लोचा है। बोला सर इस ब्लड टेस्ट में जो है क्या क्या जांच करनी है, तो मैंने कहा ये जांचें करनी है। तो वो सोचता रहा 5 मिनट तक कि यार ये आदमी को कुछ तो केमिकल लोचा है। खैर अच्छी बात है, सुबह सुबह वो सोच रहा होगा कि कहाँ फंस गए। जैसी वो आया मैंने कहा यार तुम 15-20 मिनट लेट आ गए हो, है ना, हजारों बच्चे मेरा इंतजार कर रहे हैं। तो सोच रहा होगा बैठ के मन में कि कौन है क्या है इसके। खैर उसे नहीं मालूम कि मैं क्या काम करता हूं, उसे तो ये मालूम है कि डॉक्टर साहब ही है। तो उसको सोच रहा होगा वो कि ये डॉक्टर साहब का तो एक आध स्क्रू हिला हुआ है ना। खैर तो अब मेरी बात सुनो ध्यान से कि आज हम जो, अ, मैं आपको एक बड़ी अच्छी एक रिसर्च मैंने एक बुक के अंदर पढ़ा हुआ उसके बारे में आपको बताऊंगा। ये जॉस कैफमैन की एक बुक है, उसमें लिखते हैं वो 1960 में कोलंबिया यूनिवर्सिटी के एक रिसर्चर डॉक्टर वॉल्टर मिशेल ने छोटे बच्चों पर एक एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने। और ये एक्सपेरिमेंट मालूम है, ये, ये बहुत बड़ी सीख है ना, छोटा सा एक्सपेरिमेंट है लेकिन इससे बहुत सारी सीख मिलती है हमको अपने लक्ष्य के लिए आगे बढ़ने को लेकर के, अपने गोल को कैसे अचीव करना है उसको लेकर। तो वो लिखते हैं कि 1960 में कोलंबिया यूनिवर्सिटी के रिसर्चर डॉक्टर वॉल्टर मिशेल ने छोटे बच्चों पर एक प्रयोग किया। उन्होंने क्या किया, डॉक्टर मिशेल ने कई सारे छोटे बच्चों को एक कमरे में टेबल कुर्सी पर बैठा दिया। कई बच्चे थे टेबल कुर्सी पर लाइन से बैठे हुए थे और टेबल के बीच में डॉक्टर मिशेल ने एक बड़ा नर्म marshmallow रखा, एक तरह का केक जैसा मीठा चीज होती है, चॉकलेटी टाइप का केक टाइप जैसा होता है कि marshmallow फॉरेनर बहुत खाते हैं। तो उन्होंने, अ, टेबल के बीच में एक बड़ा नर्म marshmallow रखा और बच्चों से कहा, अगर तुम मेरे लौटने का इंतजार करोगे, अगर तुम मेरे लौटने का इंतजार करोगे तो मैं तुमको दो दूंगा ये चीज, जो marshmallow है तुमको दो मिलेंगे वो। यदि मैं लौट जा रहा हूं अभी, जा, जब बाहर जाऊंगा थोड़ी देर बाद वापस आऊंगा, यदि तुमने इस, इसे नहीं खाया, मेरा इंतजार किया तो मैं तुमको दो दूंगा।
वे चले जाते हैं, फिर फिर वो कमरे से बाहर निकल जाते हैं। इसके बाद क्या होता है कि रिसर्चर के बाहर निकलकर जाने के कुछ मिनटों के बाद बच्चों ने marshmallow को गौर से देखा, कई बच्चों ने गौर से देखा, फिर जो लगी हुई घड़ी थी उसकी तरफ देखा उन्होंने, देखा 5 मिनट हो गए, 10 मिनट हो गए, 15 मिनट हो गए, और बच्चों ने क्या किया कि कई बच्चों ने उसमें से जो है वो उठे और उठकर उन्होंने अपने अपने marshmallow को उठाया उन्होंने टेबल अपने अपने लिए और खाना शुरू कर दिया। ठीक है, कुछ बच्चे ऐसे थे जो इस बात को फॉलो कर रहे थे, उन्होंने marshmallow नहीं खाया। दूसरे बच्चे उन्हें बोल भी रहे थे कि वो नहीं आएंगे, पता नहीं कितना लेट होंगे, एक दो के बदले में एक क्यों छोड़ दे हम। लेकिन कुछ बच्चे बड़ा वीरतापूर्वक जो है अपने मन पर कंट्रोल रखे रहे और उन्होंने जो है वो marshmallow को नहीं खाया। उन्होंने वो रिसर्चर के लौट कर आने का इंतजार करते रहे, बाकी बच्चों ने खा लिया और रिसर्चर जो है 2 घंटे के बाद वो लौट कर आए। ठीक है, और उन्होंने उन बच्चों को जो इंतजार कर रहे थे उनको दो-दो marshmallow दिए और उन बच्चों के नाम नोट किए, सारे बच्चे जितने बच्चे सबके नाम नोट थे ऑलरेडी, है ना। और फिर उन्होंने क्या देखा, उन्होंने जो है इस चीज को उन्होंने 20-22 साल के बाद उन्होंने दोबारा ये रिकॉर्ड बाहर निकाला, दोबारा ये रिकॉर्ड बाहर निकाला और इन्होंने पता लगाया कि वो बच्चे जिनको, जिन पर मैंने ये एक्सपेरिमेंट किया था वो क्या कर रहे हैं। सैडली एक बच्चे की एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई उसमें से। तो अब दो कैटेगरी के बच्चे थे, एक जिन्होंने marshmallow खा लिया था और एक वो जो 2 घंटे तक रुके रहे। 20 साल के बाद उन्होंने जो है वो एनालिसिस किया, पता लगाया उन्होंने कि ये लोग बच्चे कर क्या रहे हैं, कहां कहां हैं। जानकर उन्हें आश्चर्य हुआ कि वो सभी बच्चे जो 2 घंटे तक marshmallow का इंतजार करते रहे, 2 घंटे तक टच भी नहीं किया उन्होंने, 2 घंटे तक रिसर्चर के लौट के आने का इंतजार करते रहे, वे जीवन में बहुत सफल बने। बड़ी कंपनीज के सीईओ हैं वो, बड़े-बड़े वेंचर्स चलाते हैं वो, और उनमें से एक फिल्म स्टार बनता है बड़ा, उनमें से एक पॉलिटिशियन बनता है, कुछ बड़ी कंपनी के मालिक होते हैं, सीईओ होते हैं। और वे सब जो रिसर्चर के बाद बाहर जाते ही marshmallow खा लिए थे, वे सभी बच्चे जो है वो एक मिडिल क्लास life जी रहे होते हैं। कोई किसी कंपनी में नौकरी कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, मतलब उनमें से किसी का भी सिग्निफिकेंट अचीवमेंट नहीं होता है। तो ये रिसर्चर जो थे ये बेसिकली साइको एनालिसिस पर रिसर्च कर रहे थे। इन्होंने निष्कर्ष निकाला कि जो लोग जीवन में धैर्य रखते हैं, जो लोग जो है वो तात्कालिक लाभ को नहीं देखते हैं, यानी इमीडिएट बेनिफिट को नहीं देखते हैं, धैर्य रखते हैं, पैशंस रखते हैं, वो लोग जो है वो जीवन में बहुत आगे बढ़ते हैं, बहुत आगे बढ़ते हैं, क्योंकि उनके अंदर धैर्य रखने की क्षमता होती है, उनके अंदर आज को सेक्रीफाइस करने की क्षमता होती है कि चलो अभी का आनंद छोड़ देते हैं, बाद में बड़ा मिलेगा तब मजे करेंगे। ठीक है, तो वो लोग जो है वो जीवन में आगे बढ़ते हैं और यही क्वालिटी लीडरशिप में काम आती है, यही क्वालिटी हर फील्ड में काम आती है।
छोटी सी कहानी है लेकिन बड़ी सीख देती है। जब तुम्हारे सामने जो है वो आसान विकल्प दिखाई पड़ते हैं ना, तो आसान विकल्प पर मत जाओ, दूर का विकल्प जो तुमने तय किया था उसकी तरफ ध्यान अपना रखो और अपना फोकस बिल्कुल डिस्टर्ब मत करो, डीफोकस मत करो अपने आप को, मंजिल जरूर मिलेगी। ये मैं नहीं कहता हूं, ये साइको एनालिसिस कहती है, ऐसी कई सारी रिसर्च है वो कहती है। चलिए, have a great day ahead, all the best बेटा, मिलते हैं कल, बाय बाय।